वाइफ स्वेपिंग क्या है? भारत में इसका ट्रेंड क्यों बढ़ता जा रहा है? मैंने सोचा कि अब थोड़ा ट्रेंडिंग टॉपिक पर वीडियो बना लूँ. लोग बड़े इंट्रेस्ट से देखते हैं, तो इस बहाने एक नई जानकारी में इजाफा भी होगा, वाइफ स्वेपिंग. सबसे पहले आपको बता दूँ कि मैं किसी भी ऐसे काम को सपोर्ट नहीं करता, जिसको हमारे मौशरे में हिकारस से देखा जाता हो या घटिया समझा जाता हो. वीडियो में वाइफ स्वेपिंग की जो भी जानकारी दी जा रही है, वो आज पोडूस में दिख रहे सोशल ट्रेंड के मुताबिक हैं, चलिए शुरू करते हैं, वाइफ लब्स के मतलब से तो कोई अंजान नहीं है, स्वेपिंग का मतलब अदला बदली, वाइफ स्वेपिंग मतलब हुआ एक राद के लिए पतियों या पत्नियों की अदला बदली, दोनों का मतलब मेरे इसाब से एक ही होता है, और नाम भी वाइफ स्वेपिंग, लेकिन मैं नहीं चाहता कि लिब्रल्स की डेफिनेशनों और उनके नौलेज साइंस के मताबिक मैं नारी वाइफ स्वेपिंग को हम पत्तियों की अदला बदली बोलेंगे, पिछली चार-पांच पीडियों से मौडर्न माहल में पले बड़े लड़के लड़कियां अपने माबाप को हलके लेवल की फिल्में, टीवी सिरियल और हलके लेवल की बाते करते देखकर बड़े हुए, पीडी दर पीडी तर्जव आमाल में और किरदार में हलका बन, काबिले कुबूल होता चला गया, लड़कियों के बीच लड़कों को तो बत किरदार माना जाता था, फिर उसी को लेकर एड मेकर्स, बालिवूड फिल्म मेकर्स, इन जैसों ने मौशरे में एक माहल बना दिया, लड़कियों की रिजनिंग पावर ने तो पुरा काम ही कर दिया, के हम ही क्यों ठेका ले, पती वरता होने का, नसल दर नसल लड़कियों में भी अपनी मा, बुआ, मौसी वगेरा की बातों को, उनके दुख दर्द और कहानियों को सुनते हुए कुलापन आता गया, 40-50 साल पहले छोटे शहरों और गाउं में जिनाकारी यानि फार्निक आशन, आसान लफजों में रखेल सिस्टम और दिगर हलके किस्म के तालुकाद देखने सुनने में नहीं आते थे, शिर्फ एलिट क्लास और बड़े शहरों में ही हर तरीके की जिनाकारी, बतकारी, बेहायाई होती है, ऐसा माना जाता था। लेकिन अब लड़का और लड़की चाहे शहर से हो या गाउं से यहां मान कर चलता है कि उसके हमसफर ने कुछ तो कांड किये ही होंगे। रही सही कसर सोशल मीडिया के जोस ने पूरी कर दी कि सच्चे सहीली वही जो दुलहन के सिम और मोबाइल को ठिकाने लगा दे या सच्चा दोस्त वही जो मोबाइल को फैक्टरी रिसेट कर दे। अब तो बर्तकिरदारी एक सामाजिक नामनिहाद लिब्रल मुआश्रे की पहचान बन चुकी है। वाइफ स्वेपिंग और क्यों न हो ऐसा। इल्मों और साइंस पर डिपेंड नास्तिकता से भरी माननेता में जिन्दगी का मतलब सिर्फ फाइव सेंस का पूरा मजा लेना है। फिर वाइफ स्वेपिंग भी मजे लेनी का ही जुगाड हुआना। कोई भी अगर इस सोच में यकिन रखेगा तो जाहिर है वो हर तरह के फाइव सेंस के मजे हासिल करने की कोशिस करेगा। और शादी के बाद अदला बदली यानि वाइफ स्वेपिंग के मजे लेगा ही लेगा। अब मसला यह है कि बार-बार शादी किसी अकलमन के लिए प्रैक्टिकल नहीं है। तो वाइफ स्वेपिंग नाम का सेफ सलुशन अमेरिका या यूरोप में कभी किसी जिनाकार बदकार लोगों के एक गिरोह ने मिलकर निकाला होगा कि भाई आपस में अदला बदली कर लो। रात को वाइफ स्वेपिंग सुबा वापस अपने अपने घर। जब तक दिल लगे बढ़िया नहीं तो और कपल को वाइफ स्वेपिंग जैसे खेल में शामिल कर लो। वेस्टरन कल्चर वालों के लिए आसान था क्योंकि वो पहले ही दार्विनवाद और नाकस्तिक्ता के पुजारी थे एक जिंदगी वो खत्म। फिर कोई पाप नहीं, पुन्य नहीं, नेकी नहीं, गुना नहीं। आहिस्ता आहिस्ता भारत में भी वाइफ स्वेपिंग जैसी सोच की माननेता बढ़ती चली गई। और शुक्रिया अदा कीजिए वेफ स्रीज का जो सिर्फ और सिर्फ वाइफ स्वेपिंग इसका टाका उसके साथ उसके नाजायत तालुक इसके साथ जैसे सब्जेक्ट पर ही बनती है। यह स्रीज भी वाइफ स्वेपिंग जैसी माननेता को कायम कर रही है। आपको ये जानकारी कैसी लेगी कमेंट करके जरूर बताएं आप देखरें SD24